जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Dear students, our next class is maths. Take out your countdown class 1 and open it. Open the unit number is 8. Today we'll learn about the measurement. ठीक है, हम बात करेंगे आज मेजरमेंट की। किसी चीज़ को उसको नापने के लिए, उसका साइज़ लेने के लिए हम किस तरह से उसकी मेजरमेंट कर सकते हैं, हाँ मैं आपको ये बताऊंगी। ठीक है, सबसे पहले हम जो है चीज़ों की छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनकी हम जो है लेंथ जो फाइंड आउट करने के लिए ना हम लोग रूलर भी यूज़ करते हैं और एक करते हैं मीटर मीटर रूलर यूज़ करते हैं। ठीक है, अब देखिए जो metre rule is use to measure long things. एक जो होता है ना, जब हम बाज़ार में जाते हैं तो लॉन्ग वाला जो मीटर रूल है वो यूज़ करते हैं। तो वो जो है जैसे कपड़े कपड़े को नापने के लिए और बड़ी चीज़ को किसी को लेंथ को मेज़र करने के लिए ना वो एक बड़ा सा मीटर होता है उसको यूज़ करते हैं। ठीक है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी हम छोटी चीज़ों को मेज़र कैसे करते हैं। ठीक है, जैसे लेंथ हमने किसी चीज़ की फाइंड आउट करनी है तो हम उसको किस तरह से फाइंड फाइंड आउट करेंगे। आप पेज नंबर जो है 128 और 120, हाँ जी 129 है, 128 ओपन कर लें। ठीक है, हमें आज आपको बताऊंगी क्या होता है सेंटीमीटर लेंथ। सबसे पहले लेंथ में जो सबसे छोटी मेजरमेंट आती है वो होती है सेंटीमीटर में। ठीक है, अच्छा जी, आप सब ना अपना स्केल भी साथ में टेक आउट कर लें, अपने बैग में से निकाल लें। ठीक है, मैं आपको बताती हूँ। हाँ जी, ये देखिए आपको स्केल्स के ऊपर ये नज़र आ रहा है ना, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, इनमें सब में जो है वो टेन टेन जो हैं वो लाइंस हैं। ठीक है, और टेन लाइंस के बाद जो है वन है, फिर टू है। It means के जो ये ये जो है ना इतने छोटे छोटे, ये हमारे हैं सेंटीमीटर। ठीक है, ये मेरे पास जो है वो स्केल है थर्टी सेंटीमीटर का। ठीक है, आप सब भी अपने अपने स्केल देखेंगे वो आपके पास कितने सेंटीमीटर के हैं। ठीक है, ये जो हेल्प आउट करते हैं हमें, हम तो स्केल से सिर्फ लाइन वगैरह भी लगाते हैं ना, लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि हम इससे लेंथ जो है वो किस तरह से मेज़र कर सकते हैं। ठीक है, और हमेशा जो स्केल होता है ना वो हमेशा होता है सेंटीमीटर्स में। ठीक है, ये और जो सेंटीमीटर जब हंड्रेड होते हैं तो वो बनता है वन मीटर। ठीक है, मैं अभी आपको, हम सेंटीमीटर पे रहते हैं, मीटर की बात हम बाद में करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे भी एक स्केल है, लेकिन वो कितने का है, ये स्केल जो है फिफ्टीन सेंटीमीटर है। सी एम लिखा हुआ है ना, इसका मतलब होता है सेंटीमीटर, this one centimetre. ठीक है, सी और इसको हम शॉर्ट फॉर्म में सी एम लिखते हैं। To measure these we use a shorter measure called a centimetre और सी एम। ठीक है जी, सबसे पहले आज हम इसको मेजर करते हैं length and centimetre. How long are these?
Use a ruler to measure them, write the length in centimetres in the box, ठीक है। अब हमारे पास ना यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे कि ये पेंट ब्रश है, पेन है, पेंसिल है, नाइफ़ है, वॉच है एंड चॉक है, ठीक है। हमने इसको ना जो है वो मेज़र करना है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको मेज़र करने का तरीका बताती हूँ। आपने अपना स्केल जो है होल्ड करना है और आपने इस पॉइंट पर रखना है, जो यहाँ पे यहाँ पे ये वाला पॉइंट है ना, यहाँ पे, मतलब कि बिल्कुल स्ट्रेट रखना है अपना स्केल। इस पॉइंट से स्टार्ट करना है और लास्ट तक जो ब्रश का है ना वहाँ तक करना है, सॉरी ये यहाँ से, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो है यहाँ पे टेन सेंटीमीटर पे आ रहा है, यहाँ पे ये देखें ये, ठीक है, ये हमारा ब्रश है और ये ज़ीरो से स्टार्ट हो गया। तो इसकी जो लेंथ है वो कितनी बननी है, टेन सेंटीमीटर। हमने इस बॉक्स में लिख देना है टेन और सी एम लिखना है, it means ये सेंटीमीटर में है, ठीक है। इसी तरह आपने जो पेन है इसकी जो है वो लेंथ मेजर मेजर करनी है। हम यहाँ पे जो इसकी पिन है ना पेन की, वहाँ पे रखेंगे और ये देखें यहाँ पे रख के ज़ीरो से स्टार्ट करके देखें एंडिंग कहाँ पे हो रही है, एट सेंटीमीटर पे, ठीक है। तो राइट डाउन there eight centimetre. इस पेन की कितनी लेंथ है, एट सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरह जो है हम वॉच की फाइंड आउट करते हैं, ज़ीरो एंड ये देखें नज़र आ रहा है आपको, मैंने ज़ीरो से रखा है और एंडिंग कहाँ पॉइंट हो रहा है, सेवन सेंटीमीटर पे, ठीक है। आपने यहाँ लिख देना है सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। It's very easy and interesting work, ठीक है। इसी तरह आपने जो है ये चॉक, नाइफ़ और पेंसिल की भी फाइंड आउट करनी है और वह लिखनी है इसमें। और उसके बाद जो है आपने रूलर लेके इनको आपने इसको देखना है ये कितने सेंटीमीटर है, ठीक है। ये देखिए फाइंड आउट करना है कि is it correct और नॉट, ठीक है। ये देखिए ये फाइव सेंटीमीटर ही है, ठीक है। इसी तरह आपने नीचे जो है वो ड्रॉ करनी है, ठीक है। सेवन सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करनी है, ट्वेल्व सेंटीमीटर और नाइन सेंटीमीटर की, ठीक है। It's your homework, ये आपने काम करना है और अच्छे से इसकी प्रैक्टिस भी घर में करनी है, ठीक है। आप किसी भी चीज़ को अपने घर, आप लाइक अपनी पेंसिल को भी आप मेज़र करने के लिए स्केल रख सकते हैं, स्केल लेके उसके साथ अपनी पेंसिल को मेज़र करें। और भी अगर आपके पास चीज़ें हैं घर में छोटी छोटी तो उनको मेज़र करके इसकी आपने प्रैक्टिस भी करनी है और पेज नंबर 129 आपने करना है, ठीक है। अगर आपको कोई मसला होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you students, खुदा हाफिज़।